दोस्तों आपसे मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं कि रिज्यूम से आपकी नौकरी लग सकती है क्या? मतलब बताओ, लग सकती है? बिल्कुल, इसका जवाब है कि हाँ, लग सकती है। और रिज्यूम ही एक ऐसा फैक्टर होता है कि वो आपकी नौकरी, अ, लेने पर और रिजेक्ट होने पर निर्भर करता है। अगर आपको एक बेस्ट रिज्यूम बनाना है, मतलब रिज्यूम के अंदर क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें लिखनी है, वो मैं आज इस वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। और ये हवा वाली बात नहीं है कुछ भी, ये सारी चीज़ें वो हैं जो इम्पैक्ट डालती हैं एग्जामिनर पर या फिर एचआर पर कि बंदे के अंदर काबिलियत है, इसको नौकरी की भी ज़रूरत है। ये रोने झींकने से या किसी का आगे हाथ पैर जोड़ने से नौकरी नहीं मिलती है। आपके अंदर अगर हुनर है तो नौकरी मिलेगी। रिज्यूम के अंदर ये पूरा रिज्यूम भर के डाल दिया भाई साहब, एग्जामिनर तो इरिटेट हो जाएगा, भाई क्या लिखना, क्या कहना चाहते हो, क्या समझाना चाहते हो। आज के वीडियो में ये पूरा वीडियो देखिए आप, और मैं एक एक चीज बताऊंगा कि सीवी किसे कहते हैं, बायोडाटा क्या होता है, resume kya hota hai, रिज्यूम होता है या क्या चीज होती है। पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों और ध्यान से देखिएगा। मैं कोशिश करूंगा हर एक चीज पर नजर डालूं, और उसके बाद भी अगर आपका कोई सवाल रह जाता है तो नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा कि सर ये चीज नहीं बताई आपने, आपने ये चीज क्यों छोड़ दी, जरा इस पर भी बात कीजिए। और मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में उसी के ऊपर काम करूंगा। मैं जॉब से और बिजनेस से रिलेटेड बात करता हूं। इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाना है आपको, बेल आइकन हिट नहीं करोगे तो नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे वीडियो के, तो जरूर कर लेना, ठीक है।
अच्छा दोस्तों, ये घड़ी बड़ी प्यारी है, देखने में मुझे बड़ी प्यारी लग रही है, बड़ी सस्ती है, तीन सौ उनसठ रुपये की है। अगर आपको ख़रीदनी है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, बिल्कुल ख़रीद सकते हो।
दोस्तों इस वीडियो में विस्तार से समझाने वाला हूँ, एक एक चीज़ समझाने वाला हूँ कि resume kya hota hai, cv क्या होता है, इन सारी चीज़ों को। सबसे पहले इस सीवी समझते हैं। सीवी की जो फुल फॉर्म है ये कुरिकुलम वीएट करके या विटेस करके कुछ है, ठीक है। इसका एक्चुअली मतलब तो क्या है ये मैं आपको बताऊंगा आगे, लेकिन जो एक्चुअली प्रोनाउंसिंग है वो यही है, जो आप कहना चाहो अपने हिसाब से कह सकते हो। रिज्यूम, रिज्यूम का ही बताता हूँ। और देखो सबसे पहले बात करते हैं बायोडाटा की, कि बायोडाटा जो होता है वो क्या होता है। ये होता है पूरी की पूरी कथा, जिंदगी की पूरी की पूरी कथा कि आपने अपनी जिंदगी में अब तक क्या चीज़ें उखाड़ी हैं। आसान भाषा में समझाऊं तो मतलब क्या करा क्या है अपनी लाइफ में, ये होता है मतलब, अ, बायोडाटा का। उसके बाद आती है रिज्यूमे, ठीक है। रिज्यूमे क्या चीज़ होती है? रिज्यूमे के अंदर आपके हुनर से संबंधित चीज़ें लिखी जाती हैं। मान लो आपको कौन-कौन से हुनर आते हैं, ये चीज़ आपको अपने रिज्यूमे के अंदर लिखनी चाहिए। अब बहुत सारे लोग पता नहीं रिज्यूमे में क्या-क्या भर देते हैं अनाप शनाप, भैया मैं तो कुछ बता नहीं सकता। मैं यहाँ पर आपको बहुत आसान भाषा में बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें जो है बताऊंगा। उसके बाद है सीवी।
सीवी क्या होता है? सीवी की जो फुल फॉर्म है वो ये है, लिखी हुई दिख रही है आपको। उसके बाद इसके अंदर होती है सामान्य जानकारी, वो भी अपने बारे में, नॉर्मल ऐसी जानकारी जो मतलब सभी को पता होता है और लगभग सबकी ज़िंदगी में सामान्य होती है, ठीक है। कोई भी जानकारी, जैसे मान लो मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ, मुझसे चीज़ें आती हैं, मैं प्रेस भी सुधार लेता हूँ, मैं वीडियोस भी शूट कर लेता हूँ, मैं कपड़े भी धो लेता हूँ, ये हमारी नॉर्मल चीज़ें हैं। सीवी के अंदर ये सब नहीं लिखना होता है, लेकिन जो आपके थोड़े स्पेशल काम हैं और वो नॉर्मल ज़िंदगी से रिलेटेड हैं, वो सारी चीज़ें आपको अपने सीवी के अंदर मेंशन करना होता है, ठीक है जी। अब यहाँ पर मेन चीज़ बताता हूँ कि अगर आपको अपना रिज्यूमी रेडी करना है फॉर जॉब, ठीक है, रिज्यूमी अगर आपको बनाना है जॉब के लिए तो उसमें क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, आपको ऊपर एक कॉलम बना लेना है कुछ इस तरीके का, ठीक है, मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। यहाँ आपको अपना एक फ़ोटो रखना है, सबसे ऊपर होना चाहिए एकदम टॉप पे, और यहाँ अपना नाम लिखना है सबसे पहले, ठीक है। जैसे मेरा नाम क्या है, जुनैद खान, यहाँ नाम आ गया जुनैद खान। उसके बाद आप क्या करते हो, किस चीज़ में स्पेशल हो आप। मान लो मैं ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ तो मैं यहाँ छोटा करके ग्राफिक डिज़ाइनर लिख दूंगा, ठीक है जी, ये ग्राफिक डिज़ाइनर। अब यहाँ पर डिटेल लिखनी शुरू करनी है, sketch one, sketch two, sketch three, sketch four, sketch five, sketch six, sketch seven, जितनी भी है नीचे लिखते जाना है। ये एक सबसे बेस्ट मेथड है किसी भी रिज्यूमो का बनाने के लिए, ठीक है, अगर आपको जॉब के लिए बनाना है तो। पहली चीज़ मैंने बताया था फोटो विद नेम और विद स्किल। पहली चीज़, जैसे मेरा नाम जुनैद खान है, ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ, पूरी चीज़ आगे भी है यहाँ पे मेरी, आपको सेम लिखनी है। और ये प्रिंट भी करा लो, अगर प्रिंट कराना है तो कलर फोटो स्टेट करा लेनी है, दस से बारह रुपये लेता है एक फोटो स्टेट के, दो चार करा के रख लो, मज़ा आ जाएगा, बस ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ है पर्सनल इंफॉर्मेशन, सेकंड हेडिंग है पर्सनल इंफॉर्मेशन। इसके अंदर आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन लिखनी है। मान लो कोई बंदा जॉब के लिए आपने अप्लाई कर दिया, अब वो आपको कॉल वगैरह करेगा, ईमेल करेगा, तो सबसे पहले उसके पास यही चीज़ होनी चाहिए फर्स्ट पे ही, ठीक है, नाम वगैरह के बाद ये चीज़ आनी चाहिए। इसमें क्या है, ख़ास तरीके से आपका नाम लिखा जाएगा। मान लो आपका नाम करण है तो आपको पूरा फुल नेम लिखना चाहिए, करण सिंह भी लिखो अगर आप सिंह हैं तो, कुमार है कुमार लिखो, यादव है यादव, सैफ़ी हो सैफ़ी, जो भी आपकी कास्ट है लिख दीजिए, पूरा नाम लिखो। उसके बाद मोबाइल नंबर लिखो, थोड़ा बोल्ड करके लिखो, जो मोटा मोटा एग्जामिनर या एचआर को दिखे, साफ करके लिखो। उसके बाद ईमेल लिखनी है, और बहुत सारे लोगों को ना ईमेल बनाना नहीं आता है, ठीक है, ईमेल बना लेते हैं भैया, बहुत सारा लिख लेते हैं ईमेल के अंदर। ऐसे पहले लिखेंगे जुनैद, फिर सैफ़ी, फिर फोर जीरो एट, फिर एट the rate, फिर जीमेल, फिर डॉट कॉम। ये मेरा पहला ईमेल आईडी है जो फर्स्ट वाला, और ये मैंने नॉर्मली बनाया था जब फ़ोन ख़रीदा था, मुझे सारी चीज़ नहीं आती थी।
तो आपको ऐसा नहीं बनाना है, ये रॉन्ग मेथड है। एग्जामिनर इतना लंबा टाइप करेगा भाई साहब, कोई भी टाइप नहीं करना चाहता आज की तारीख में, सबको जल्दी करनी है हर चीज़, आपको नहीं करनी। बस आप ये इतना लंबा लिखोगे नहीं, मैं बताता हूँ आपको ना छः सात आठ नौ दस अंकों तक का या डिजिट तक का कर दो ख़त्म दस में। जैसे मैं अभी एक कंपनी में गया था, वहाँ मुझे ईमेल मिली, किस तरीके की ईमेल मिली देखो, J U N A I D Junaid, उसके बाद लगा था डॉट, फिर लगाया E D two at the rate Gmail dot com. याद हो जाएगी हर किसी की, Junaid dot E D two at the rate Gmail dot com, कितनी आसान है। ये कितनी बुरी थी, Junaid Saifi four zero eight at the rate Gmail dot com. भैया क्या है, क्या बताना चाहते हो, हैं? ये आसान है। और दूसरी चीज़, ईमेल आप खरीद भी सकते हो गोडैडी से, जहाँ से वेबसाइट के लिए डोमेन नेम वगैरह खरीदते हैं वहाँ से खरीद भी सकते हो। लेकिन अगर आपका नाम करण है, ठीक है, तो आप ई डी टू लगाओ, पहले करण लिखो, फिर ई डी टू लगाओ, एट the rate ji mail लगा दो। ज़रूरी नहीं है ई डी टू लगाओ, कुछ और भी लगा दो, जे डी टू लगा दो, एम डी टू लगा दो, या डी भी ज़रूरी नहीं है, के लगा लो, एम लगा लो, आप खान हो खान लगा दो, जो भी है। लेकिन ईमेल को घुमा फिरा के कहने का मतलब ये है कि ईमेल को शॉर्ट रखो। अगर आप रिज्यूमी के वजह से रिजेक्ट होंगे तो आपका ईमेल गलत है उस रिज्यूमे के अंदर, ठीक है। आप अपने रिज्यूमे के अंदर ईमेल थोड़ा प्रोफेशनल लिखो भैया। अगर ईमेल आपका बेकार है, ईमेल बहुत लंबा है, क्योंकि मैंने बहुत सारे ईमेल देख रखे हैं भैया, ईमेल की वजह से अस्सी परसेंट लड़का फेल हो जाता है या फिर लड़की फेल हो जाती है ईमेल की वजह से। अब एड्रेस की बारी आती है। एड्रेस आपका कैसा होना चाहिए? एड्रेस आपका परमानेंट एड्रेस होना चाहिए रिज्यूमी में, ठीक है। जो घर का एड्रेस है, आप दिल्ली तो ज-, मान लो आप दिल्ली रहते हो, ठीक है, लेकिन फिर भी आप अपना घर का रिज्यूमे में एड्रेस डालिए। क्यों? क्योंकि इससे कंपनी में आप पर ट्रस्ट ज़्यादा रहेगा। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि अगर आप कंपनी में कोई कांड करके भागोगे तो पुलिस या फिर कंपनी वाले आपको कम से कम पकड़ तो लेंगे इस एड्रेस से। या फिर अगर आपको छुट्टी लेनी है, आप छुट्टी पे चले गए, आप नहीं आ रहे हो वापसी, अगर उनको आना है, आपसे मिलना है, आपसे बात करनी है, क्योंकि बहुत से एम्प्लॉय ऐसे होते हैं कंपनी के अंदर जिनकी बड़ी ऊंची डिमांड होती है, ठीक है, उनके कंपनी एक हज़ार नखरे भी झेलती है क्योंकि वो बड़े काबिल इंसान हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर परमानेंटली वाला एड्रेस डालना है आपको। उसके बाद यहाँ पर नंबर तीन है और सेक्शन तीन में आपको लिखना है अपनी एजुकेशन, क्वालिफिकेशंस, क्या क्या आपने पढ़ रखा है। सबसे पहले इनको सीरीज बाय लिखना है। सबसे पहले आपने हाई स्कूल किया, फिर इंटर किया, फिर बीएससी, फिर एमकॉम, फिर बीकॉम, फिर ग्रेजुएशन, फिर फलाना ढिमाका, ठीक है। तो पहले हाई स्कूल, ठीक है, हाई स्कूल हो गया। हाई स्कूल के बाद पासिंग डेट भी लिखो, कब तक पासिंग डेट भी लिखो कि भैया कब पास किया था, कौन से सन में पास किया था, विद मार्क विद परसेंटेज भी डालो, अस्सी परसेंट के साथ पास किया है, सतासी परसेंट के साथ पास किया है। फिर इंटर का सेम लिखो, फिर ग्रेजुएशन भी लिखो, ठीक है। अब ये इसमें ज़रूर मेंशन करो कि कौन से बोर्ड से किया है। मान लो मैंने यूपी बोर्ड से किया है तो यूपी बोर्ड लिख दो, ठीक है। अ, दिल्ली बोर्ड से क्या, दिल्ली बोर्ड लिख दो, उत्तराखंड बोर्ड से क्या उत्तराखंड बोर्ड लिखो, बिहार बोर्ड से क्या बिहार बोर्ड लिखो, जिस भी बोर्ड से किया है बोर्ड ज़रूर मेंशन करना। पतली सी लाइन में नीचे सारी चीज़ें पहले ये बड़ी बड़ी करके लिख दी, उसके बाद पतली सी लाइन में नीचे क्या लिखना है, बोर्ड, कौन से बोर्ड से किया है। ठीक है जी, स्केच हमारे तीन कंप्लीट हो गई हैं, चौथी की तरफ चलते हैं। और ये सब एक पेपर में आना चाहिए रिज्यूम में, ये ऐसा नहीं कि फाइल की फाइल खोल दी, फाइल नहीं खोलनी है, एक ही पेपर में पूरा डाटा कलेक्ट करना है, ये सब जितना मैं बता रहा हूँ। उसके बाद है स्पेशलिस्ट, ये चौथा, ठीक है, इसमें है डिप्लोमाज, मतलब आपने क्या क्या पढ़ रखा है, क्या क्या कर क्या रखा है आपने, क्यों इतनी तारीफें कर रहे हो आप अपनी, बताओ तो ज़रा क्या कर रखा है। सबसे पहली चीज़ है यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर, ठीक है, ये मेरी है जो मैंने किया हुआ है, आप अपनी लिखिए जो आपने किया है उसके बारे में बताइए। सबसे पहले मैंने बेसिक कंप्यूटर किया था 2016 या 15 के आसपास, उसमें मैंने सीखा था power point, M S Excel, M S Word, ये चीज़ें मैंने तीनों सीखी थी, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग भी सीखी थी, उतनी अच्छी अभी नहीं आती है, इंग्लिश आती है, हिंदी कर रहा हूँ, ठीक है। प्लस में मैंने ट्रिपल सी का एक एग्ज़ाम पास किया हुआ है। ग्राफिक डिज़ाइनिंग करता हूँ कोरल ड्रॉ के अंदर और फोटोशॉप के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो आपसे दस चीज़ें आती हैं, ठीक है, यहाँ पर मैंने कितनी लिखी हैं, चार चीज़ें, कम basic computer, Corel Draw, Hindi, English और ट्रिपल सी, चार चीज़ें लिखी। अब अगर आपको बीस चीज़ें आती हैं और आप सब कुछ चला लेते हो कंप्यूटर से, या बहुत सारे आपके अंदर हुनर हैं, सब मत लिखना। अगर आपने सारे लिख दी तो कंपनी कहेगी भैया ये तो मल्टी टैलेंटेड बंदा है, हम इसकी सैलरी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, हाथ जोड़ लेंगे आपके आगे। अगर नौकरी चाहिए तो चार या तीन चीज़ें मेंशन करो, इससे ज़्यादा मत करो। और सैलरी आपकी कंपनी जब अफोर्ड ही नहीं करेगी आपको, वो वहाँ पर देखेंगे यार इतने इसने, वहाँ पर देखेंगे इस बंदे से तो इतनी सारी चीज़ें आती हैं, तो वो कहेंगे कि भैया ये तो मल्टी टैलेंटेड बंदा है, हम इसकी सैलरी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, भैया हाथ जोड़ लेंगे, ठीक है, क्लियर है। तो बहुत सारी चीज़ें नहीं लिखनी है आपको इसके अंदर, जो मोस्ट है जिसमें आप बहुत ज़्यादा परफेक्ट हैं वही चीज़ें लिखिएगा। समझ में आ गई बात। उसके बाद है एक्सपीरियंस, ये वाला पॉइंट जो है सबसे ज़्यादा टफ भी है और ये सबसे ज़्यादा एग्जामिनर इसी पे नज़र डालता है, तो इसको थोड़ा हाईलाइट करके लिखिए, थोड़ा बोल्ड में करके लिखिए। एक्सपीरियंस की स्केच डाल दीजिए ऊपर, ठीक है, और इसके नीचे अंडरलाइन वगैरह कर दीजिए। सबसे पहले मान लो आपने क्या करके रखा है, कहाँ का एक्सपीरियंस है आपको। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि भैया हम तो फ्रेशर हैं, तो फ्रेशर लोग सीधा सा लिख दो एज ए फ्रेशर, ठीक है जी, एज ए फ्रेशर लिख दो, इससे ज़्यादा कुछ मत लिखो, इससे ज़्यादा एक लफ्ज़ मत लिखो, एक अल्फाज मत लिखो, एक वर्ड मत लिखो, क्योंकि अगर आप बहुत सारा लिख दोगे ना कि हम फ्रेशर हैं लेकिन हमें कोई भी अपॉर्चुनिटी दे दो, हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, हमसे कोई भी पहाड़ के पत्थर तोड़वा लो, गधा मजदूरी करा लो, बकवास है भाई, कोई नहीं सुनना, तुम फ्रेशर हो, फ्रेशर ही रहोगे, ठीक है। अब मान लो मैं हूँ, मुझे एक साल का एक्सपीरियंस है H D F C general manager का, ठीक है, दिल्ली में मेरी ब्रांच थी, वहाँ में मैं काम कर रहा था, या इसकी जगह आप कुछ भी लिख सकते हो जिस चीज़ का आपको एक्सपीरियंस है। ये मैंने लिखा है having one year experience in H D F C bank general manager, ठीक है जी, ये मेरी चीज़ हो गई। आप अपने हिसाब से लिखिए, किस कंपनी में कहाँ पर कितने साल का एक्सपीरियंस है वो लिखिए। और साथ में अगर आपके पास एक्सपीरियंस लेटर की कॉपी है, आपके पास आपकी जो मंथली इनकम आती है या मंथली आपको जो सैलरी मिलती है उसकी कोई सर्टिफिकेट है या फिर उसका कोई सैलरी की कोई स्लिप है, उसको भी रिज्यूम में यहाँ अटैच कर दो, ठीक है। जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें अटैच करो कि ये देखो प्रूफ भी है, क्योंकि ऐसे बोलने बोलने से या लिखने लिखने से आप मैनेजर नहीं बन जाओगे, ठीक है। तो यहाँ उसको प्रूफ भी दिखाना होता है, मैं प्रूफ नहीं दिखा रहा, वो एक अलग मुद्दा है, ठीक है गाइज। अपना एक्सपीरियंस लिखना है इस स्केच में। उसके बाद है ये नंबर छः, पर्सनल प्रोफाइल। अच्छा, आप कहोगे कि भैया आपने यहाँ पे भी बताया था पर्सनल इन्फॉर्मेशन। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन है और ये पर्सनल प्रोफाइल है, ज़्यादा फर्क नहीं है, चीज़ें आसान ही है। सबसे पहले इसमें क्या है, डेट ऑफ बर्थ। अब जब आप किसी कंपनी में जा रहे हो तो वो बंदा देखेगा भी तो कि भैया इसकी उम्र कितनी है, कहीं बूढ़ा तो नहीं है, कहीं बच्चा तो नहीं है, तो यहाँ पर उम्र ज़रूर लिखनी है। अब उम्र आप शुरू में मत लिखो, ठीक है। ये नीचे वाली जो चीज़ें हैं ये थोड़ा सा कट ऑफ होती हैं, मतलब इसका कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं पड़ता है अगर ये रिज्यूम में नहीं भी है तो। तो इसको हम कहाँ रखेंगे, डाउन साइड में रखेंगे, ठीक है जी, डाउन में रख दो इसको। सबसे पहले क्या है, डेट ऑफ बर्थ। आप इसको डी ओ बी भी लिख सकते हो, डी ओ बी, ठीक है। इसका मतलब भी डेट ऑफ बर्थ होता है, और फुल फुल लिखो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मेरी है सात दो उन्नीस सौ निन्यानवे, एक साल आपको कम लिखना है, ठीक है। मेरी है एक्चुअली ये वन नाइन नाइन और एट है, ठीक है जी। मैंने क्या लिखा है, नाइन लिखा है। आपको भी सजेस्ट करूँगा एक साल कम लिखिए आप, ठीक है, ज़्यादा मत लिखिएगा। दूसरी चीज़ है यहाँ पर सेक्स, मेल हो फीमेल हो ज़रूर मेंशन करो, या फिर किसी अदर कैटेगरी में आते हो ना तुम तो वो भी लिख दो किस कैटेगरी में आते हो। उसके बाद है फादर नेम। अब किसी के फादर का नेम करण है, किसी के फादर का नेम शिवम है, पूरा नाम डालिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। मैंने नहीं डाला है, कोई भी दिक्कत नहीं। ये चीज़ें थी रिज्यूम के अंदर एक्चुअली होने वाली, और इसको इस तरीके से सीरीज बाय सीरीज बनाइए। पहले यहाँ अपना फोटो लगाइए एक बढ़िया सा, जिसमें मांग वांग बेहतरीन निकली भी हो, चश्मा लगा रखा है, कोई सिंपल चश्मा है जिससे आपको लगे कि निगाह कमज़ोर है लड़के की पढ़ते पढ़ते, वो लगा लीजिए। उसके बाद यहाँ बड़ा करके नाम लिखिए, अपनी जो स्किल्स है जिसके दम पे तुम जी रहे हो या जिसके दम पर आप उस कंपनी में नौकरी लेना चाह रहे हो, उसको यहाँ मेंशन करिए शुरू में। जैसे मैं जुनैद हूँ, मेरा ग्राफिक डिजाइनर का काम है। उसके बाद sketch one, sketch two, sketch three, sketch four, ऐसे करके स्केच बनाइए, फिर लिखिए। ईमेल का ख़ास ख्याल रखिए, ठीक है। बस यही टॉपिक थे, यही क्लियर करना था, बस यही मुद्दे थे इस वीडियो में। और मैं उम्मीद करूंगा कि आपको सारी चीज़ें जानकारी अच्छी लगी होंगी, क्योंकि ये दोस्तों बहुत यूनिक मैंने आपको जानकारी दी है, कहीं आपको नहीं मिलेगी। आगे आगे जॉब और वैकेंसी से रिलेटेड वीडियोस आती रहेंगी। कुछ बिजनेस के बारे में भी बताऊंगा, क्योंकि जॉब जॉब करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको बिजनेस वाले एरिया में भी ज़रूर कदम रखना चाहिए। अगर आपके पास कुछ पैसे हैं, आपको बहुत अच्छे यूनिक आइडियाज़ बताऊंगा बिजनेस करने के, उन्हें भी ज़रूर आप देख सकते हो। चलिए देखते हैं।
आई होप दोस्तों ये सारी जानकारी आपको कहीं ना कहीं पसंद ज़रूर आई होगी। अगर आपको लगता है कि जानकारी वैल्यूबल है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप वगैरह पे ज़रूर शेयर करें। शेयर करने से मोटिवेशन मिलता है और लाइक करके उत्साह ज़रूर बढ़ाते ना, उत्साह बढ़ेगा तो काम करने का मन भी करता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में यहीं तक। मेरा नाम जुनैद खान था। जय हिंद, खुदा हाफिज़।
अच्छा दोस्तों, ये घड़ी बड़ी प्यारी है, देखने में मुझे बड़ी प्यारी लग रही है, बड़ी सस्ती है, तीन सौ उनसठ रुपये की है। अगर आपको ख़रीदनी है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, बिल्कुल ख़रीद सकते हो।